लोई फ्रेंड्स मैं हूं गवर और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूटूब चैनल पांडे एक्सपेरिमेंट में तो फ्रेंड्स आज के जो वीडियो में हम टॉपिक कवर करने वाले हैं तो उस टॉपिक में आपको बहुत ही मज़ेदार टॉपिक होने वाला है तो सुरूँ करते हैं आज कि ये वीडियो में न ft upp MAY миज तो दोस्तों कि वीडियो में हम जानेंके कि जो हमारा फिर सिवaisse और लेखा रहे वागा और सब्सक्तार असलिए तो आसकी वीडियो में हम आपको यहीं पताना वाले हैं तो मैंने देखा है कि बहुत से लोगों का सवाल रहता है कि हमें लाइन टेस्टर से क्रेंट क्यों नहीं लगता है तो आज की वीडियो में हम इस टॉपिक पर बात करेंगे और आपको बताएंगे कि हमें लाइन टेस्टर से क्रेंट क्यों नहीं लगता है तो सबसे पहले हमें देख लेते हैं कि यहां पर देखे मैंने इसको खुल लिया है तो अब हमारे इसमें मेन कंपोनेंट्स क्या है वो आपको दिखा देता हूं तो यहां पर यह है हमारे मेन है नियॉन बल्ब जो इडिगेटर का काम करता है हमारा यहां पर आप देख सकते हो यह कुछ इस प्रकार से और इसके बाद जो है हमारी रहती है एक मेटल की स्प्रिंग यहां आप देख सकते हो तो यह हमारा मेन कंपोनेंट इसके अंदर रहता है टोटल तो यहां पर जो हमारा मेन कनेक्टिंग पॉइंट यह हो गया और उसके बाद रजिस्टेंस और उसके बाद यहां पर आप देख सकते हो यह हमारा नियोन बल्ब और ये मैंटल की इस्प्रिंग तो यह हमारे मैन कंपोनेंट पर रहते हैं लगल है कि इसलिए हमारे उस लगा ना हिल Dhết तो इसलिए यह हमारे लगाई हुरए रहती है ताकि हमारा ना हिले और रहाखrue तो सब-सब पहहले करेंड हमारे तेस्टर के टेस्टिंग पॉइंट से होकर रेजिस्टेंस के माध्यम से हमारा जो है बल्ब तक आता है तो यहां पर आप इसको ऐसे देख सकते हैं जैसे यह है कनेक्टिंग जो हमारा पॉइंट और उसके बाद जहां पर जो है हमारा इसमें आप लगा हुआ रहता है उसके बाद जो हमारा इस तरीके से बल्ब लगा हुआ रहता है इस प्रकार से और यह आपस में सभी कनेक्ट रहते हैं उसके बाद यह हमारी स्प्रिंग लगी ही रहती तो इस प्रकार से रहता है उसके बाद यह हमारा कुछ इस प्रकार से देखिए मैं आपको दिखा दूँ जो है लगा हुआ रहता है ताकि यह इसको टेश करें और यह पीछे से हमारे जो है कर लगा हुआ रहता है इस प्रकार से यह हमारा बर्क करता है इस तरीके से इसमें हो है इसकी बज़ेस से हमें करें नहीं लगता है और सारा इस हमें अहीं सारा का नहीं बचे होटा है और चारUSTफे पांच वॉल्ट ही बचते हैं जो हमारे बलफ में पहुंचते हैं तोhone इस बलफ में सार्ब चार चार जा पांच-वॉल्ट ही होसता है और हमें यह मैं जो हमारा ग्राउंड यहां से दे देते हैं मतलब कि हम पीछे से टेस्ट करते तो यह मारा ग्राउंड मिल जाता है तो हमारा फेज जो है इधर से आ जाता है और न्यूटल हमारा इधर से मिल जाता है और न्यूटल तो हमारा सर्किट जो है कंप्लीट हो जाता है पूरा हो जाता है और हमारा टेस्टर हो जाता है तक यह भी हमारा बल ब्लो करता है तो हमें पता चल जाता है कि हमारी सप्लाई आ रही है तो इस प्रकार से आपन हमें current नहीं लगता है और इसके resistance का मान जो है मेजर करेंगे कि इसका जो है मारा रेजेशं सा वैलू क्या है तो इसके अंदर हमें एक digital multimeter की जरूत पड़ेगी तो फेन्स जैसा कि तो मल्टीमेonut को रहने करना है कि अब आपको मैं से देख सकते हो और उसके बाद हमें क्या करना है तो मल्टीमेटर की दोनियों प्रॉग को हमें लेना है यह इस इस Me में एसकी दोनों पोइंट सब्राइं तो इसकी वेलोमने यहां पर तो होकी तो आप यहां पर देख सकते हो lex की कि इसकी वाई लूप क्या यह हुआ कि आप फैर्न्स देख सकते हैं तो थोड़ा को सभग भी पॉलंट इकिन करनेक्टिंग पॉइंट राधा है यहां पर थोड़ा है तो यहां पर फेंट्स जो हमारी से वह हमारी वन मेडाउम्स किया क्योंकि ये मल्टीमिटर हमारी जो है है करन्ट भय लूमन हमें नहीं है करते हैं तो इस ड्रद कर σे यह है रिजिस्टेंश हमारी में दाय में तो यह हिमारी जो रिछलों होती है में कांड की होती है इस बज़े से जो यह हमारा हमें करेंट नहीं लगता है और इसमें जो जैसे जैसे हम resistance की value को बढ़ाते जाएंगे इसमें जो हम value को increase करते जाएंगे तो resistance हमारा जो है इंडेक्टर की तरह काम करने लगता है यहां पर क्या होता है कि इस resistance की value बन मेगा उम आसपास की value होती है इसकी बज़े से जो voltage है वो ड्रॉप हो जाता है और voltage ड्रॉप होते होते इतना ड्रॉप हो जाता है कि कुछ ही voltage हमारे जो है इस लाइन टेस्टर के पॉइंट तक पूंचता है जिसकी वज़े से हमें लगता है लगबग एक मेगा उम के आसपास इसकी value जो है रहती है तो हमारे जिस भाई और दोस्त को यह नहीं पता कि लाइन टेस्टर से हमें क्यों नहीं लगता तो आप इस वीडियो को देख कर जो है समझ जाएंगे कि लाइन टेस्ट से हमें क्यों लगता है ऐसे फिरे यसार क्या होता है दोस्तों आइव यह दो पसंद आजा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चफ़ोड़ करें और वीडियो की जनकारी आपको मिलती है सबसे पहले तो चलिये मिलते हैं किसी नय कॉंटिसरिबके साथ लेइ अँट्रम